नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे तमाम लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है आगामी तीन महीने के अंदर 21,000 पदों पर भर्ती के बारे में। इसके अलावा अगर बात की जाए एडेड विद्यालयों के अंदर नई शिक्षक भर्ती जो प्रक्रिया है वो शुरू कर दी गई है। इसके साथ ही UPTET के परिणाम को लेकर, साथ ही नई शिक्षक भर्ती के बारे में और इसके अलावा अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश की एक और बड़ी परीक्षा को लेकर। वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अनअकैडमी लेकर आया है Unacademy Ultra Combat, जिसके अंदर आप सभी के एक्शन प्लान को और भी मजबूती दी जाएगी। भले ही आपका एक्शन प्लान बैंकिंग एग्जाम को क्रैक करना हो या फिर एसएससी एग्जाम को क्रैक करना, जो कि आप सभी के लिए बहुत जल्द बहुत बड़ी चीज़ देखने के लिए मिलेगी, जिसमें आपको दोनों ही एग्ज़ाम को क्रैक करने में राहत मिले और आप एक सही मार्गदर्शन पाकर नौकरी प्राप्त करें, चाहे वो एसएससी के अंदर हो या फिर बैंकिंग के अंदर। उसी को लेकर 24 अप्रैल 2022 को अनअकैडमी लेकर आया कुछ बड़ा, जो कि आप सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। अभी एनरोल करने के लिए RGAUTAM10 लगाकर एनरोल करें, क्योंकि अनअकैडमी पे आपको मिलते हैं बेस्ट एजुकेटर, साथ ही बेस्ट प्रिपरेशन। तो देर किस बात की, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, लिंक पे क्लिक करके RGAUTAM10 लगाकर एनरोल करना बिल्कुल ना भूलें। तो जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर हाल ही में एक बड़ी परीक्षा का आयोजन किया गया था, जिसके अंदर 20 से 21 लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। परीक्षा के परिणाम को लेकर यहाँ पर इंतजार किया जा रहा था, लेकिन अंततः UPTET 2021 का जो परिणाम है वो घोषित कर दिया गया, जिसके बारे में जानकारी आप सभी को मैंने भी दी थी कि UPTET के परिणाम के अंदर अगर बात की जाए प्राथमिक के अंदर 39% के समथिंग अभ्यर्थी सफल हुए, हालांकि 38 पॉइंट कुछ के समथिंग है, लेकिन आप इसको 39 कह सकते हैं। इसके अलावा जूनियर की अगर बात की जाए तो 28% अभ्यर्थी वहाँ पे भी असफल हुए, माफ़ की सफल हुए हैं। इसी को लेकर ही नीचे आप सभी के सामने तमाम वो संख्याएं लिखी हुई हैं, जहां पे अगर बात की जाए तो चार लाख फोर्टी थ्री थाउजेंड के समथिंग प्राथमिक में और 2,16,000 के समथिंग आपको जूनियर में देखने के लिए मिलते हैं। और आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में अब जब भी नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होगा या फिर उसके आवेदन शुरू होंगे तो लगभग 4 से 5 लाख ऐसे अभ्यर्थी होंगे जो कि और बढ़ जाएंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि पिछले 3 सालों के अंदर नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हुआ था। लेकिन इस बार आप सभी जानते हैं कि अगर भर्ती का विज्ञापन जारी होता है तो 17, 18, 19 के अंदर जिन्होंने डीएलएड किया है या फिर बीटीसी किया है या फिर अगर बात की जाए बीएड किया है या फिर एनआईओएस से डीएलएड किया है, ये सभी अभ्यर्थी इसके अंदर वैलिड हो जाएंगे। खासकर ऐसे अभ्यर्थी जो कि UPTET क्वालिफाई भी हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि 2019 के अंदर भी UPTET की परीक्षा हुई थी, उसके बाद 2021 की परीक्षा आपको देखने के लिए मिली और इन सभी परीक्षाओं में शामिल होने वाले अभ्यर्थी अब UPTET के लिए पूरे तरीके से पात्र हो जाएंगे। अंदाजे अनुमानों के आधार पर 15 लाख के आसपास UPTET पास करने वाले अभ्यर्थी हो सकते हैं। उसकी सबसे बड़ी वजह यह भी है कि UPTET का प्रमाण पत्र आजीवन कर दिया गया है, क्योंकि जिसने पहले भी क्वालिफाई कर रखा होगा वो भी उसके आधार पर नई शिक्षक भर्ती के अंदर आवेदन कर सकता है।
हालांकि यूपीटीईटी परिणाम के अंदर बहुत सारे आरोप भी लगते हुए आप सभी को दिखाई दिए थे, जिसके अंदर जानकारी मिली थी कि 2017 का पेपर डाल दिया गया, इसके बाद इसको लेकर विवाद भी हुआ, लेकिन अंततः परिणाम तो जारी कर दिया। लेकिन जैसी उम्मीदें जताई जा रही थी कि पेपर रिपीट होने के चलते एक बड़ा रिकॉर्ड यहाँ पे आप सभी के सामने टूट जाएगा, और वैसा ही आपको देखने के लिए मिला भी है। छः सालों में सबसे शानदार रहा है टीईटी का परिणाम। नीचे जानकारी आप सभी के सामने देखने के लिए मिल जाती है कि 2015 के अंदर सिर्फ दो लाख अट्ठावन हज़ार पास हुए थे, माफ़ कीजिए सम्मिलित होने की बात की जा रही है। अगर बात कीजिए पास होने वालों की तो 2015 के अंदर लगभग साठ हज़ार पास हुए थे। इसके अलावा पच्चीस हज़ार दो हज़ार सोलह के अंदर, 2017 के अंदर बावन हज़ार थे। उसके बाद बीएड अभ्यर्थियों को यहाँ पर वैलिड कर दिया गया था 2018 में। उसके बाद से संख्या और भी ज़्यादा बढ़ी। जैसा कि आप सभी देख पाएँ कि 2018 के अंदर तीन लाख छियासी हज़ार, इसके अलावा 19 के अंदर दो लाख चौरानवे हज़ार और 21 के अंदर सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए चार लाख फोर्टी थ्री थाउजेंड के समथिंग आंकड़ा पहुंचा। अगर बात की जाए उच्च प्राथमिक के अंदर तो इतनी बड़ी संख्या आप सभी को लगातार दूसरी बार देखने के लिए मिली है। अगर बात की जाए इससे पहले तो चालीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार, पचास हज़ार या फिर एक लाख अठासी हज़ार तक 2018 में पास हुए थे, लेकिन 2021 की परीक्षा के अंदर दो लाख सोलह हज़ार अभ्यर्थी यहाँ से क्वालिफाई हो गए हैं। वजह जो भी रही हो, फिलहाल जो अभ्यर्थी क्वालिफाई हो चुके हैं वो आगामी शिक्षक भर्ती के लिए बैठेंगे। अभी भी यूपी टीईटी के अंदर कई क्वेश्चनों को लेकर विवाद है, हालांकि उनको लेकर अभी अंतिम फैसला नहीं हुआ है। वहीं दूसरी तरफ बात कीजिए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश के अंदर आने वाली लगभग 100 दिनों के अंदर कई भर्तियों को लेकर। आप जानते हैं कि लगातार इसके बारे में जानकारियां दी जा रही हैं, भले ही इसको लेकर शासन के माध्यम से कहा गया कि 100 दिनों के अंदर इन भर्तियों को पूरा किया जाए, और उसी के क्रम में आज के भी समाचार पत्रों में आपको जानकारी देखने के लिए मिलती है कि इक्कीस हज़ार पाँच सौ सत्तर पदों पर भर्तियां की जाएंगी और किसके माध्यम से होंगी, वो होंगी अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से अगले 100 दिनों के अंदर विभिन्न विभागों के अंदर लगभग तेरह हज़ार छः सौ पचासी पदों भर्तियों के विज्ञापन प्रकाशित करेगा। आयोग के माध्यम से इक्कीस हज़ार पाँच सौ सत्तर पदों भर्ती की परीक्षाएं आयोजित की जाएंगी। इस अवधि के अंदर आयोग के माध्यम से तेरह हज़ार इकतालीस पदों के लिए यहाँ से परिणाम भी घोषित किए जाएंगे। वहीं 2022 और 23 के दौरान अलग-अलग जो विभागों के अंदर पद खाली पड़े हुए हैं उसको लेकर अधियाचन जैसी मिलते हैं, उसके बाद में आगे की कार्रवाई शुरू कर दी जाएगी। आसान भाषा में कहा जाए तो आगामी तीन महीने के अंदर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से इक्कीस हज़ार से ज़्यादा पदों पर भर्तियां देखने के लिए मिलेंगी। हालांकि उन्होंने पिछले पाँच सालों के अंदर क्या किया है यह भी एक महत्वपूर्ण मुद्दा है। लेकिन अगर इसी बीच बात की जाए उत्तर प्रदेश के अंदर शिक्षक भर्तियों के लेकर सूखा के बारे में, आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर काफ़ी लंबे समय से नई शिक्षक भर्ती का इंतजार किया जा रहा है। मैंने कल भी आपको बताया था कि 2020 के अंदर एक TGT PGT का नोटिफिकेशन जारी हुआ था, अगर उसको भी हटा दिया जाए तो 2018 के बाद से कोई भी नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हुआ है। इसी को लेकर अभ्यर्थियों के अंदर भी काफ़ी नाराज़गी देखने के लिए मिलती है। उनका कहना है कि नई शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी किया जाए, जिसको लेकर बार बार छात्रों के माध्यम से अगर बात की जाए चयन बोर्ड के सामने धरना प्रदर्शन भी दिए गए। कई समाचार पत्रों के माध्यम से रोज आपको जानकारियां भी देखने के लिए मिलती हैं। यहाँ पर भी आपको देखने के लिए मिलेगा कि एडेड माध्यमिक विद्यालयों के अंदर सात हज़ार दो सौ अड़सठ पदों पर भर्तियां देखने के लिए मिलेंगी। प्रदेश के चार हज़ार पाँच सौ शासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों के अंदर सात हज़ार दो सौ अड़सठ पदों पर शिक्षक भर्ती आपको देखने के लिए मिलेगी। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के माध्यम से TGT PGT को लेकर इसके अलावा प्रधानाचार्य के पदों के लिए ONLINE अधियाचन दिसंबर में मिल गया था। अब इन पदों के सत्यापन के लिए निर्देश भी जारी कर दिए गए हैं। एडेड माध्यमिक कॉलेजों के अंदर 2022 के रिक्त पदों का ब्यौरा चयन बोर्ड के पास आ चुका है। 2021 में जो ब्यौरा मिला था उसके मुताबिक अगर देखा जाए तो सात हज़ार दो सौ अड़सठ पद खाली हैं, जिनको लेकर विज्ञापन जारी होगा। पाँच हज़ार पद ऐसे होंगे जो कि TGT और PGT के होंगे और दो हज़ार पद आपको प्रधानाचार्य के देखने के लिए मिलेंगे। इसको लेकर ONLINE पोर्टल खोल दिया गया है। सोलह तारीख से लेकर पच्चीस अप्रैल के बीच में इन सभी पदों का अधियाचन किया जाएगा। अधियाचन का सत्यापन हो जाने के बाद में जितने भी पद बचते हैं उसके बाद चयन बोर्ड के माध्यम से नई भर्ती को लेकर विज्ञापन जारी करने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। अगर देखा जाए तो UPTET के बाद ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती का विज्ञापन को लेकर, माफ़ कीजिए, एडेड माध्यमिक विद्यालयों के अंदर नई TGT PGT शिक्षक भर्ती का विज्ञापन आप सभी के सामने जारी हो सकता है। हालांकि कई भर्तियों का उत्तर प्रदेश के अंदर इंतजार किया जा रहा है, लेकिन अगर बात की जाए सरकारों के माध्यम से या फिर भर्ती बोर्ड के माध्यम से इस प्रकार की कोई भी अभी तक जानकारी नहीं निकल पा रही है। लेकिन TGT PGT शिक्षक भर्ती को लेकर उम्मीद है कि जल्द इस भर्ती का भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। खासकर ऐसे बीएड के अभ्यर्थी जो कि इसके अंदर एलिजिबल हो सकते हैं, लेकिन बीटीसी छात्रों का अभी तक दुख खत्म होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। और उसकी सबसे बड़ी वजह कहीं ना कहीं बेसिक शिक्षा मंत्रियों का होना है, या फिर अगर बात की जाए मुख्यमंत्री की तरफ से नई शिक्षक भर्ती को लेकर दिशा निर्देश न जारी करना, या फिर अगर बात की जाए उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का पूरे लंबे समय तक लटके रहना। आप जानते हैं कि जब से उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती निकली है आज तक खत्म नहीं हुई है, कोई ना कोई विवाद लटका हुआ है और जब तक ये उनहत्तर हज़ार का मामला खुला रहेगा कहीं ना कहीं नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए डिले करता रहेगा। जैसा कि आप जानते हैं कि एल टी शिक्षक भर्ती में भी ऐसा ही है, पुरानी भर्ती के मामले थोड़े बहुत लटके हुए हैं जिसके चलते नई भर्ती भी नहीं आ पा रही है। लेकिन अगर एक बार पुरानी भर्ती पूरी हो जाती है तो नई भर्ती के लिए आसानी होती है। ऐसा हमने TGT PGT में भी देखा है कि पुरानी भर्ती पूरी हुई तो नई भर्ती को लेकर काम शुरू हुआ, लेकिन उनहत्तर हज़ार एक ऐसी भर्ती है जो कि तीन साल से लगातार लटकी हुई है और बार बार कोई ना कोई नया विवाद देखने के लिए मिल रहा है। इसी को लेकर अगर बात की जाए बेसिक शिक्षा मंत्री को टैग करते हुए उनको रिप्लाई दिया गया है। कल उनके माध्यम से यहाँ पर पोस्ट की गई थी, उसी को लेकर छात्रों का कहना है कि चार सालों से नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन का इंतजार किया जा रहा है। छात्रों का भविष्य तभी उज्जवल होगा जब नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। विज्ञापन जारी करके सुपर टीईटी की परीक्षा करवाई जाए तब सभी छात्रों का जो भविष्य वो उज्जवल देखने के लिए मिलेगा।
अगर बात की जाए संदीप सिंह जी के माध्यम से यूपीटीईटी को लेकर शुभकामनाएं दी गई थी, लेकिन अभ्यर्थियों के माध्यम से नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के मुद्दे को लेकर उनका घेराव किया गया। इसी को लेकर लगातार छात्रों की ओर से ज्ञापन सौंपते हुए नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की मांग की जा रही है। छात्रों का कहना है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के समय सर्वोच्च न्यायालय के अंदर सरकार ने बताया था कि हमारे पास इक्यावन हज़ार एक सौ बारह जो पद हैं वो खाली पड़े हुए हैं। इन सभी पदों को लेकर बीएड बीटीसी छात्रों के साथ साथ शिक्षा मित्रों को भी मौका दिया जाएगा। लेकिन आप जानते हैं कि दोबारा से टीईटी हो चुका है, पाँच लाख अभ्यर्थी और बढ़ चुके हैं, लेकिन अभी तक नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हुआ। छात्रों का कहना है कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ के बाईस हज़ार पदों को भी जोड़कर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी किया जाए, जिसको लेकर काफ़ी लंबे समय से बेरोजगार अभ्यर्थी इंतजार कर रहे हैं। लगातार इस ज्ञापन को छात्रों की तरफ से फॉरवर्ड किया जा रहा है, चाहे वो बेसिक शिक्षा मंत्री, उप मुख्यमंत्री या फिर और भी तमाम प्रशासनिक अधिकारी, लेकिन अभी तक नई शिक्षक भर्ती को लेकर योगी सरकार पूरे तरीके से मौन दिखाई दी है। इसी बीच अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश की एक और बड़ी भर्ती को लेकर परीक्षा के बारे में, यहाँ पे दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिलेगा उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से विज्ञप्ति जारी करते हुए जानकारी दी जाती है कि अगर बात की जाए सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा को लेकर, इसका विज्ञापन इस तारीख को जारी किया गया था। इसी को लेकर नीचे लिखा हुआ है कि इस परीक्षा का जो आयोजन है वो तेरह एक दो हज़ार बाईस के माध्यम से होना था, लेकिन अगर बात की जाए अब ये जो परीक्षा आप सभी को देखने के लिए मिलती है सत्रह चार दो हज़ार बाईस को प्रस्तावित थी, लेकिन ऐसे में परीक्षाओं को सुचारू रूप से संपादन करने के लिए अपरिहार्य कारणों से इसको स्थगित किया जाता है और अब ये जो परीक्षा होगी वो उनतीस पाँच दो हज़ार बाईस को करवाई जाएगी। मतलब ये है कि फ़िलहाल सत्रह तारीख को होने वाली परीक्षा को स्थगित करते हुए उनतीस पाँच दो हज़ार बाईस को होगी। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।